ओम शंती आज के बाबा के साकर महवाक्य है 27 निवेंबर 2020 आज बाबा ने मुर्ली के सार में कहा मीठे बच्चे तुम ड्रामा के खेल को जानते हो इसलिए शुक्रिया मनाने की भी बात नहीं है मुर्ली में प्रश्न है सर्विसेबुल बच्चों में कौनसी आदत बिलकुल नहीं होनी चाहिए उत्तर मांगने की तुम्हें बाब से आशिरवाद या कृपा आदी मांगने की जरुरत नहीं है तुम किसी से पैसे भी नहीं मांग सकते मांगने से मरना भला तुम जानते हो ड्रामा अनुसार कल्प पहले जिन्होंने बीज बोया होगा वह बोयेंगे जिन्हों को अपना भविश्यपद उच बनाना होगा वह जरुर सहयोगी बनेंगे तुम्हारा काम है सर्विस करना तुम किसी से कुछ मांग नहीं सकते भक्ती में मांग ना होता ज्यान में नहीं मुर्ली में गीत हैं मुझको सहारा देने वाले दिल कहे तेरा शुक्रिया ओम शांती यह बच्चों के अंदर से शुक्रिया अक्षर बाप, टीचर, गुरु के लिए नहीं निकल सकता क्योंकि बच्चे जानते हैं यह खेल बना हुआ है शुक्रिया आदी की बात नहीं है यह भी बच्चे जानते हैं ड्रामा अनुसार ड्रामा अक्षर भी तुम बच्चों के बुद्धी में आता है खेल अक्षर कहने से ही सारा खेल तुम्हारी बुद्धी में आ जाता है, गोया सदर्शन चक्रधारी तुम आपे ही बन जाते हो, तीनों लोक भी तुम्हारी बुद्धी में आ जाते है, मुलवतन, सुक्ष्मवतन, स्थुलवतन, यह भी जानते हो, यह खेल पूरा होता है, बाप आकर तुमको त्र तिकाल दर्शी बनाते हैं, तीनो कालो तीनो लोको आदी मध्य अंत का राज समझाते हैं, काल समय को कहा जाता हैं, यह सब बाते नोट करने बिगर याद रह नहीं सकती, तुम बच्चे तो बहुत पॉइंट्स भूल जाते हो, ड्रामा के डूरेशन को भी तुम जानते हो, त ग्यान का तीसरा नेत्र मिल जाता हैं, सबसे बड़ी बात है कि तुम आस्तिक बन जाते हो, नहीं तो निधन के थे, यह ग्यान तुम बच्चों को मिल रहा हैं, स्टुडन्ट की बुद्धी में सदेव नौलेज मन्थन होती हैं, यह भी नौलेज है ना, उचे ते उच बा पर रहते हैं, अभी तुम जानते हो हम आर्फन थे, आर्फन उनको कहा जाता हैं जिनके मात पिता नहीं होते, अब बेहद का बाप धनी मिला हैं, तो धन के बने हैं, पहले तुम बेहद के आर्फन थे, बेहद का बाप बेहद का सुख देने वाला हैं, और कोई बाप नहीं जो सुख देता हो, नई दुनिया और पुरानी दुनिया, यह सब तुम बच्चों की बुद्धी में हैं, परंतु औरों को भी यथार्तरिती समझाए, इस इश्वर्य धंदे में लग जाए, हर एक के सरकंस्टांसिज अपने-पने होते हैं, समझा भी वह सकेंगे, जो याद की यात्रा में होंगे, याद से बल मिलता है ना, बाप है ही जोहरदार तलवार, तुम बच्चों को जोहर भरना हैं, योग बल से विश्व की बात्षा ही पाते हो, योग से बल मिलता हैं, ज्यान से नहीं, बच्चों को समझाया हैं, नोले सोर्स ओफ इनकम हैं, योग को ब प्रवल कहा जाता है, रात दिन का फरक है, अब योग अच्छा या ज्यान अच्छा, योग ही नामिग्रामी है भारत का, योग अर्थात बाप की याद, बाप कहते हैं इस याद से ही तुम्हारे पाप कड़ जाएंगे, इस पर ही बाप जोर देते हैं, ज्यान तो सहज है, भ में सब आजाता है, हिस्ट्री जोग्रोफी है ना, ज्यान और योग दोनों है सेकेंड का काम, बस हम आत्मा हैं, हमको बाप को याद करना हैं, इसमें महनत हैं, याद की यात्रा में रहने से शरीर की जैसे विस्मर्ती हो जाती, घंटा भर भी ऐसे अशरीरी होकर बैठो तो कितना पावन हो जाए, मनुष्य रात को कोई छे कोई आट घंटा नींद करते हैं, तो अशरीरी हो जाते हैं ना, उस समय में कोई विकरम नहीं होता हैं, आत्मा ठक कर सो जाती हैं, ऐसे भी नहीं कोई पाप विनाश होते हैं, नहीं वह है नींद, विकरम तो होते नहीं, न नीद न करे तो पाप ही करते रहेंगे, तो नीद भी एक बचाव है, पापों से बचने का, सारा दिन सर्विस कर, आत्मा कहती है, मैं अब सोता हूँ, अशरीरी बन जाता हूँ, तुमको शरीर होते अशरीरी बनना है, हम आत्मा इस शरीर से न्यारी, शांत स्वरूप है, आत्मा की महिमा कभी नहीं सुनी होंगी, आत्मा सत्चित आनद स्वरूप है, परमात्मा की महिमा गाते हैं, चेतन्य है, सुख शांती का सागर है, अब तुमको फिर कहेंगे मास्टर, बच्चे को मास्टर भी कहते हैं, तो बाप युक्तिया भी बतलाते रहते हैं, ऐसे भी नहीं, सारा दीन निंद करनी है, नहीं, तुमको तो याद में रहे, पापो का विनाश करना है, जितना हो सके, बाप को याद करना है, ऐसे भी नहीं, बाप हमारे उपर रहेम वाकृपा करते है, नहीं, यह उनका गायन है, रहेम दिल बाद्शा, यह भी उनका पार्ट है, तम प्रधान से सतो प्रधान बनाना, भगत लोग महिमा गाते हैं, तुम्हें सिरफ महिमा नहीं गानी है, यह गीत आदी भी दिन प्रती दिन बंध होते जाते हैं, स्कूल में कभी गीत होता है क्या, बच्चे शांती में बैठे रहते हैं, पीचर आता है तो उठकर खड़े होते हैं, फिर बैठते हैं, यह बाप, शिरफ बाबा कहते हैं, मुझे तो पाइट मिला हुआ है, पढ़ाने का, सो तो पढ़ा नहीं है, तुम बच्चों को उठने की दरकार नहीं है, आत्मा को बैठ सुनना है, तुम्हारी बात ही सारी दुनिया से न्यारी है, बच्चों को कह क्या तुम उठो, नहीं, यह तो भक्ती मार्ग में करते, यहां नहीं, बाप तो खुद उठकर नमस्ते करते हैं, स्कूल में अगर बच्चे देरी से आते हैं, तो टीचर या तो रूल लगाएंगी, या तो बाहर में खड़ा कर देंगी, इसलिए डर रहता है टाइम पर यहां तो डर की बात नहीं, बाप समझाते रहते हैं, मुरलिया मिलती रहती हैं, वह रेगुलर पढ़नी हैं, रोज पढ़नी हैं, मुरली पढ़ो, तो तुम्हारी प्रेजंट मार्क पढ़ें, नहीं तो एपसेंट पढ़ जाएंगी, क्योंकि बाप कहते हैं, तुमको अगर मुरली मिस करेंगे, तो वह पॉइंट्स मिस हो जाएंगी, यह है नई बाते, जो दुनिया में कोई नहीं जानते, तुम्हारे चित्र देखकर ही चकित हो जाते हैं, अर्थात आश्यर्य खाते हैं, कोई शास्त्र में भी नहीं हैं, भगवान ने चित्र बनाएं हैं, तुम्हारी यह चित्र शाला हैं, बाबा म्यूजियम के लिए कह रहे हैं, ब्रामहन कुल के जो देवता बनने वाले होंगे, उनके बुद्धी में ही बैठेगा, कहेंगे यह तो ठीक हैं, कल्प पहले भी हमने पढ़ा था, जरूर भगवान पढ़ाते हैं, भक्ती मार्ग क शास्त्र में पहले नंबर में गिता ही हैं, क्योंकि पहला धरम ही यह हैं, फिर आधा कल्प के बाद उसके भी बहुत पीछे दूसरे शास्त्र बनते हैं, पहले इब्राहिम आया, तो अकेला था, फिर एक से दो, दो से चार हुए, जब धरम की वृद्धी होते होते, लाक रेड़ हो जाते हैं, तो शास्त्र आधी बनते हैं, उनके भी आधा समय बाद ही बनते होंगे, हिसाब किया जाता है ना, बच्चों को तो बहुत खुशी होनी चाहिए, बाप से हमको वर्सा मिलता हैं, तुम जानते हो, बाप हमको सारा ज्यान, स्रिष्टी चक्र का समझात हैं, जो और कोई सिखला ना सके, भल वर्ड का नक्षा निकालते हैं, परंतु उसमें यह कहां दिखलाते हैं, कि लक्ष्मी नारान का राज्य कब था, कितना समय चला, वर्ड तो एक ही हैं, भारत में ही राज्य करके गए हैं, अब नहीं हैं, यह बाते किसी की भी दी में नहीं है, वह तो कल्प की आयो ही लंबी लाखो वर्ष कह देते, तुम मीठे मीठे बच्चों को कोई जास्ती तकलीफ नहीं देते, बाब कहते हैं पावन बनना है, पावन बनने के लिए तुम भक्ती मार्ग में कितने धक्के खाते हो, अब समझते हो धक्के खाते खा पच्ची सो वर्ष गुजर गए, अब फिर बाबा आया है, फिर से राज्य भाग्य देने, तुमको यही याद करना है, पुरानी से नई और नई से पुरानी दुनिया जरूर होती है, अभी तुम पुराने भारत के मालिक होना, फिर नए भारत स्वर्ग के मालिक बनेंगे, एक तरफ भारत की बहुत महिमा गाते रहते, दुसरे तरफ फिर बहुत गलानी करते रहते, मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हिरे मुत, और दुसरी और गाते हैं, देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान, वह भी तुम्हारे पास गीत है, तुम समझाते हो अ कावन राजिय, बाप है गरीब निवाज, गरीबों की ही बचिया मिलेंगी, सहुकारों को तो अपना नशा रहता हैं, कल्प पहले जो आए होंगे वही आएंगे, फिकरात की कोई बात नहीं, शिव बाबा को कभी कोई फिकरात नहीं होती, दादा अर्थात ब्रम्ह बाबा को होंगी, इनको अपना भी फिकर हैं, हमको नंबर वन पावन बनना हैं, इसमें है गुप्त पुर्शार्थ, चार्ट रखने से समझ में आता हैं, इनका पुर्शार्थ जास्ती हैं, बाप हमेशा समझाते रहते हैं, डाइरी रखो, बहुत बच्चे लिखते भी हैं, उधार बहुत हुआ हैं, यह युकती बहुत अच्ची हैं, तो सबको करना चाहिए, डाइरी रखने से तुमको बहुत फायदा होगा, डाइरी रखना माना बाप को याद करना, उसमें बाप की याद लिखनी हैं, डाइरी भी मददगार बनेंगी, पुर्शार्थ होगा, डाइरिया कितनी लाखो करोडों बनती हैं, नोट आदी करने लिए, सबसे मुख्य बात तो यह है नोट करने की, यह कभी भूलना नहीं चाहिए, बाबा मुरली की मुख्य मुख्य पॉइंट्स और बाबा की याद के लिए कह रहे हैं, कि यह कभी भूलना नहीं चाहिए, उस तो हमको घाटा पढ़ रहा हैं, क्योंकि जनम जनमांतर के विकरम भस्म करने हैं, बाप रास्ता बताते हैं, अपने उपर रहम वाकृपा करनी हैं, टीचर तो पढ़ाते हैं, आशिर्वाद तो नहीं करेंगे, आशिर्वाद कृपा रहम आदी मांगने से मरना भला, कोई से पैसा भी नहीं मांगना चाहिए, बच्चों को सक्त मना हैं, बाप कहते हैं ड्रामा अनुसार, जिन होने कल्प पहले बीजबोया हैं, वर्सा पाया हैं, वह आपे ही करेंगे, तुम कोई काम के लिए मांगो नहीं, नहीं करेंगे तो नहीं पाएंगे, मनुष्य दान पुन्य करते हैं, तो रिटन में मिलता है ना, राजा के घर में वह सहुकार के पास जन्म होता हैं, जिनको करना होगा वह आपे ही करेंगे, तुमको मांगना नहीं हैं, कल्प पहले जिन होने जितना किया हैं, ड्रामा उसे कराएगा, मांगने की दरकार नहीं है बाबा तो कहते रहते हैं, हुंडी भरती रहती हैं, सर्विस के लिए, हम बच्चों को थोड़े ही कहेंगे पैसे दो, भक्ती मार्ग की बात ग्यान मार्ग में नहीं होती, जिन्होंने कल्प पहले मदद की हैं, वह करते रहेंगे, आपे ही कभी मांगना नहीं है, बाबा कहते बच्चे चंदा चीरा तुम इखटा नहीं कर सकते, वह तो सन्यासी लोग करते हैं, भक्ती मार्ग में थोड़ा भी देते हैं, उसका रिटन एक जनम लिए मिलता हैं, यह है जनम जन्मांतर के लिए, जो जनम जन्मांतर के लिए सब कुछ दे दे, अच्छा है ना इनका तो नाम भोला भंडारी है श्यू बाबा का, तुम पुर्शार्थ करो तो विजय माला में पिरोये जा सकते हो, बाबा गायन सुना रहे हैं भोला नाथ का भंडारा भरपूर, काल कंटक सब दूर, वहां कभी अकाले मृत्य होती नहीं, यहां मनुष्य काल से कितना ड करते हैं, थोड़ा कुछ होता हैं तो मोत याद आ जाता, वहां यह खयाल ही नहीं सत्यूग में, तुम अमर पुरी में चलते हो, यह चीची मृत्य लोक हैं, भारत ही अमर लोक था, अब मृत्य लोक हैं, तुम्हारा आधा कल्प बहुत चीची पास हुआ हैं, नीचे गिरत आए हो, जगनात पुरी में बहुत गंदे-गंदे चित्र हैं, बाबा तो अनुभवी है ना, चारो तरफ घुमा हुआ हैं, गोरे से सामरा बना हैं, गाउं में रहने वाला था, वास्तों में यह सारा भारत गाउं हैं, तुम गाउं के छोरे हो, अब तुम समझते हो, हम व बॉम्बे में रहने वाले हैं, बॉम्बे भी स्वर्ग के आगे क्या हैं? कुछ भी नहीं, एक पत्थर भी नहीं. हम गाउं के छोरे निधन के बन गए हैं, आब फिर हम स्वर्ग के मालिक बन रहे हैं, तो कितनी खुशी रहनी चाहिए? नाम ही हैं स्वर्ग, कितने हीरे जवाहरत महलों में लगे रहते हैं, सोमनाथ का मंदिर ही कितना हीरे जवाहरतों से भरा हुआ था, पहले पहले शिव का मंदिर ही बनाते हैं, कितना सहुकार था, अभी तो भारत गरीब हैं, सत्यूग में बहुत माला माल थे, यह बाते दुन फिर विश्व के मालिक बनते हैं, तुम बच्चों को अपने भाग्या पर शुक्रिया मनाना चाहिए, हम पदमा पदम भाग्येशाली हैं. अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निग। रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते. आज की मुर्ली में धारना के लिए सार हैं, उसमें पहला हैं, विकर्मों से बचने के लिए इस शरीर में रहते अशरीरी बनने का पुर्शात करना हैं, याद की यात्रा ऐसी हो जो शरीर की विस्मर्ती हो जाएं. दुसरा हैं, ज्यान का मन्थन कर आस्तिक बनना हैं, मुर्ली कभी भी मिस नहीं करनी हैं, अपनी उन्नती के लिए डाइरी में याद का चायट नोट करना हैं. आज बाबा ने विशेश जमा और घाटा का चायट रखने के लिए बोला हैं, कि हमारा कितना जमा हुआ और कितना घाटा हुआ, अर्थात कितना बाबा की याद में रहे, जिसमें अपना याद का चायट और सर्विस का चायट जरूर रखेंगे. आज बाबा ने वर्दान दिया नौलेज रूपी चाबी द्वारा भाग्य का अखुट खजाना प्राप्त करने वाले माला माल भव. वर्दान का स्पष्टी करन हैं, संगम युग पर सभी बच्चों को भाग्य बनाने के लिए नौलेज रूपी चाबी मिलती हैं. ये चाबी लगाओ और जितना चाहे उतना भाग्य का खजाना लो. चाबी मिली और माला माल बन गए. जो जितना माला माल बनते हैं, उतना खुशी स्वतह रहती हैं. ऐसे अनुभव होता हैं, जैसे खुशी का जर्ना अखुट अविनाशी बहता ही रहता हैं. वे सर्व खजानों से भरपूर माला माल दिखाई देते हैं. उनके पास किसी भी प्रकार की अप्राप्ती नहीं रहती. आज का स्लोगन हैं, बाप से कनेक्षन ठीक रखो, तो सर्व शक्तियों की करंट आती रहेंगी. ओम शांती.